आज की कहानी का नाम है बोलती गुफा। Hello friends, welcome to my channel Nikhari Hindi tutorial. एक बार एक सिंह पूरे दिन jungle में घूमता रहा, पर उसे एक भी शिकार नहीं मिला। अंत में वह बहुत थक गया। शाम का समय हो गया था। सिंह ने गहरी सांस छोड़ी और मन ही मन बोला, कोई बात नहीं, आज उपवास हुआ। सिंह इधर-उधर देखता हुआ अपनी गुफा की ओर जा रहा था। तभी उसे एक अन्य गुफा दिखाई पड़ी। सिंह ने सोचा, यहाँ भी देख लूं, शायद गुफा में कोई शिकार मिल जाए। सिंह गुफा के भीतर गया। गुफा खाली थी। सिंह ने गहरी सांस छोड़ी। तभी उसके मन में एक विचार आया, शाम होने वाली है, इस गुफा में जो जानवर रहता होगा वह अब जरूर वापस आएगा। मैं यहीं छिपकर बैठ जाता हूँ, यहाँ बैठे-बैठे ही शिकार मिल जाएगा और मेरी भूख मिट जाएगी। सिंह चुपचाप गुफा के भीतर बैठ गया और शिकार के आने की राह देखने लगा। वह गुफा एक सियार की थी। सियार बहुत chaturjanvar होता है। थोड़ी देर में सियार चारों ओर देखता, सुनता, सूंघता गुफा के पास आ पहुंचा। तभी अचानक उसके पैर रुक गए। अरे, ये तो सिंह के पंजों के निशान हैं। गुफा के भीतर जाने वाले पंजों के निशान तो दिखाई देते हैं, पर गुफा से बाहर आने वाले पंजों के निशान कहाँ हैं? वह समझ गया, अवश्य सिंह महाराज गुफा के अंदर बैठे मेरी राह देख रहे होंगे। उसने मन ही मन कहा, अच्छा हुआ मैं सूरज डूबने से पहले ही गुफा पर लौट आया। अंधेरे में आता तो मुझे सिंह के पंजों के निशान दिखाई ही नहीं पड़ते और मैं उसका शिकार बन जाता। सियार कुछ देर सोचता रहा। फिर उसने तय किया, गुफा में जाना तो जरूरी है, सारी रात खुले jungle में तो नहीं रहा जा सकता। बाहर रहा तो कोई न कोई हिंसक जानवर जरूर मार ही डालेगा। फिर पूंछ हिलाकर वह बोला, गुफा, अरे ओ गुफा। कुछ देर सियार चुप रहा। वह फिर बोला, गुफा, अरे गुफा, आज तू बोलती क्यों नहीं? हर दिन तो जब मैं कहता गुफा अरे गुफा तो तू कहती थी आजा रे आजा, कैसा रहा आज का दिन।
गुफा के अंदर छिपकर बैठे सिंह ने सोचा, रोज यह गुफा सियार के आने पर ऐसे ही बोलती होगी। लगता है आज मुझसे डर रही है, इसीलिए यह बोल नहीं पा रही। गुफा के बदले मैं ही जवाब दे दूं तो? सियार ने थोड़ी देर बाद फिर कहा, गुफा, अरे गुफा। तभी अंदर छिपा सिंह दबे स्वर में बोल पड़ा, आजा रे आजा, कैसा रहा आज का दिन? सिंह की आवाज कितनी भी धीमी हो, भला कहीं छिपती है। उसकी आवाज से गुफा गूंज उठी। आसपास के सभी जानवर सचेत हो गए। सिंह सोचता रहा कि अब सियार गुफा के अंदर आएगा, परंतु सियार के बदले उसकी आवाज आई, सिंह महाराज, गुफा भी कहीं बोलती है? अच्छा तो फिर राम राम। सिंह ने गुफा से झांक कर देखा तो सियार तेजी से भागा जा रहा था। इस तरह चतुर सियार ने अपनी बुद्धिमानी से सिंह से जान बचाई। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब अवश्य करें।